पोता जी के खुशी में पोता जी आज एक अधिकारी बन गए हैं
पोता के माथा को लिखते रहेगा, वह बहुत मेहनत करेगा। दुर्गा।
और आपके चाचा अधिकारी बने, आपको कैसा लग रहा है?
बहुत अच्छा लग रहा है।
तो मतलब कहाँ पर रह करके तैयारी किए थे?
जी मैंने जी नहीं, मैं कहीं गया नहीं था।
दिल्ली, पटना, कहाँ पर रह करके
मैं इंटरनेट का मैंने बहुत ही प्रयोग किया है।
किए थे आप?
मुझे जब भी कोई डाउट होता था, चाहे स्ट्रेटजी से रिलेटेड हो, चाहे सब्जेक्ट से रिलेटेड हो।
की तैयारी कहाँ किए थे आप?
जी, वो एक पर्सनालिटी टेस्ट है, क्योंकि वो बचपन से आप जिस माहौल में रहे हैं, आपके अंदर जो क्वालिटी है वो सब वहाँ खुद ब खुद ऑनलाइन क्लास थी वो।
जी। आप टेस्ट कितना लगाए थे? पीटी के लिए कितना टेस्ट लगाए थे?
जी, पीटी और मेंस के लिए मैंने एक, मेरा आठ सौ उनसठवीं रैंक है जी, और अनुमंडल पिछड़ा एवं अति पिछड़ा वर्ग कल्याण पदाधिकारी का पद मिला है।
जी। ये पद मिला।
सुने रिजल्ट तो मतलब ऐसा लगने लगा कि हम कहाँ, ऐसा हमको लगता, हम तो दौड़ने न लगे जैसे हमको result.
जी। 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 B P S C civil services की तैयारी तो सर लंबी प्रक्रिया है। सर आप स्टूडेंट को जो होता है हर दो दिन में तीन दिन में लगने लगता है कि अब क्या होगा, होगा कि नहीं होगा, तो आप इस चीज़ से कैसे मोटिवेट हो रहते थे अपने आप? नमस्कार, आप देख रहे हैं silktv और आज एक खास मेहमान से मिलाने आए हैं जो bhagalpur के लाल, जिन्होंने बीपीएससी के सड़सठवीं परीक्षाओं में परचम लहराया है। आज उनसे मिलेंगे और जानेंगे उनके संघर्ष की कहानी, कैसे किस प्रकार संघर्ष करके उन्होंने इस परीक्षाओं में सफलता प्राप्त की है। नाम हुआ आपका?
जी, मेरा नाम अमरजीत सिंह हुआ।
जी।
जी
आप अपना परिचय दीजिए।
जी मेरा घर दरियापुर हुआ, जो कि bhagalpur ज़िले में पड़ता है, और सड़सठवीं बीपीएससी सिविल सेवा परीक्षा में मुझे सफलता मिली है।
जी।
आठ सौ उनसठवीं रैंक मैंने प्राप्त की है और sub division sub divisional B C and E B C welfare officer के पद पे मेरा चयन हुआ है।
जी।
और मैंने प्रारंभिक शिक्षा अद्वैत मिशन बौंसी से टेंथ तक की है। उसके बाद बोकारो गुरु गोविंद सिंह पब्लिक स्कूल से प्लस टू की परीक्षा पास की। उसके बाद ग्रेजुएशन के लिए मैं पटना कॉलेज पटना गया और इकोनॉमिक्स से दो हज़ार अठारह में ग्रेजुएशन किया। और उसके बाद मैंने एक साल एस एस सी से एम टी एस की जॉब की, पुणे में फिल्म आर्काइव में था।
जी। जी जी।
उसके बाद फिर मैं सिविल सेवा की तैयारी में लग गया।
सबसे पहले आप बताइए कि इस परीक्षाओं में जो आप सफल हुए हैं, इनका श्रेय आप किनको देना चाहेंगे?
<coughs> जी देखिए, इस सवाल पर मैं भावुक हो जाता हूँ। दरअसल सबसे बड़ा श्रेय तो ईश्वर का है, जिन्होंने जिनसे मैंने हमेशा आशीर्वाद प्राप्त किया है।
जी। जी।
उसके बाद मेरे माता पिता, मेरे श्रेष्ठ जितने भी मेरे घर में पेरेंट्स हैं, गार्जियन हैं, उसके बाद मेरे गुरुजन जो भी रहे हैं हमेशा विद्यालय के समय से, वो हमेशा मुझे मोटिवेट करते आए हैं।
जी।
और उसके बाद जो स्थान मिलता है वो मेरे मित्रों का मिलता है, क्योंकि वो ऐसे ऐसी कठिन परिस्थितियों में मेरा उन्होंने साथ दिया है कि मैं कभी भूल नहीं सकता उन्हें।
जी। जी।
जी बिल्कुल।
जी। आपको कब लगा कि हम बीपीएससी का तैयारी करेंगे और बीपीएससी का ही तैयारी, कब इस प्रकार का आपको मन में कैसा कब विचार आया था?
जी, एक्चुअली सिविल सेवा मेरा एम रहा है शुरू से ही, और अब मेरे घर वालों से जब पूछेंगे तो बताते हैं कि बचपन में मैं कहता था कि लाल बत्ती में घूमने की इच्छा है, तो ये बनना है वो बनना है।
जी।
और उसके बाद फिर तो मैं अपनी शिक्षा में लग गया, लेकिन जब मैं जॉब कर रहा था तो उस उस दौरान फिर मुझे इस इसकी याद आई कि मतलब मन में तो थी, लेकिन जब मैंने अपने सीनियर अधिकारियों को देखा, उनके काम करने के तरीकों को देखा, तो मैं फिर एक बार झुकाव महसूस किया अपने आप को।
जी, मतलब बीपीएससी को रुझान बढ़ गया आपका।
जी जी। और बार बार न्यूज़पेपर और यूट्यूब वगैरह पे जब टॉपर्स के इंटरव्यू देखा तो मैं इसके प्रति झुकाव मेरा ज़्यादा बढ़ गया।
जी, बढ़ते चला गया और इस प्रकार से आगे बढ़े।
जी, उसके बाद मैंने तैयारी शुरू की और प्रथम प्रयास में तो मैं साक्षात्कार तक पहुंचा था, अंतिम रूप से चयन नहीं हो पाया था मेरा।
तो ये आपका कौन सा अटेम्प्ट था?
ये मेरा दूसरा प्रयास रहा है।
जी, पिछले बार कहाँ तक पहुँचे थे?
इंटरव्यू तक पहुंचे थे पिछले बार छियासठवीं में, लेकिन अंतिम रूप से मेरा चयन नहीं हो पाया था।
जी जी, मतलब एकेडमिक का बताइए, एकेडमिक के बारे में।
जी, शुरुआती जो शिक्षा मेरी रही है वो तो गांव से रही थी, प्राथमिक विद्यालय से ही रही है।
जी।
उसके बाद फिर मैं क्लास फाइव में अद्वैत मिशन बौंसी चला गया, वहाँ से टेंथ की परीक्षा पास की सी बी एस ई board से। उसके बाद फिर गुरु गोविंद सिंह पब्लिक स्कूल बोकारो से plus two physics chemistry maths से सी बी एस ई board में ही किया।
जी, मैथ्स के साथ, बिल्कुल।
उसके बाद पटना कॉलेज पटना में मेरा एडमिशन हुआ, इकोनॉमिक्स ऑनर्स से मैंने दो हज़ार अठारह में ग्रेजुएशन किया।
जी, उसके बाद
और जी उसके बाद मैंने आगे की पढ़ाई तो नहीं की। और
बीपीएससी की परीक्षा कब से शुरू की थी तैयारी करने की?
ये दो हज़ार बीस में लॉकडाउन के समय से धीरे धीरे मैंने तैयारी इसकी शुरू की।
जी, इसके पहले आप क्या कर रहे थे?
इसके पहले मैं एस एस सी के थ्रू, जैसे बताया कि एम टी एस में जॉब कर रहा था पुणे में,
जी, एम टी एस पुणे में ज्वाइन किए थे और वहाँ कितना दिन तक जॉब किए थे आप?
वहाँ पे लगभग मुझे लगता है एक डेढ़ साल जॉब किया था मैंने।
जी, उसके बाद जॉब के दौरान तैयारी कर रहे थे या जॉब छोड़ करके तैयारी कर रहे थे?
उसके बाद फिर नहीं, जॉब छोड़ने के बाद ही लॉकडाउन से मैंने तैयारी शुरू की।
अच्छा,
जी,
आपका ऑप्शनल पेपर क्या था?
मेरा ऑप्शनल संस्कृत साहित्य रहा है।
अच्छा, ग्रेजुएशन का विषय था इकोनॉमिक्स और ऑप्शनल पेपर संस्कृत था, कैसे आप इसको सेलेक्ट किए थे?
जी जी देखिए, संस्कृत दरअसल बचपन से ही मेरा जुड़ाव संस्कृत से रहा है। मेरी माता जी संस्कृत की शिक्षिका रही हैं, वो बचपन में मुझे संस्कृत पढ़ाया करती थी और स्कूल में भी मेरा संस्कृत और हिंदी में सी बी एस ई board रहते हुए भी मेरा अच्छा प्रदर्शन रहता था।
अच्छा। जी, अच्छा प्रदर्शन।
जी, और ग्रेजुएशन तक भी मेरा एक विषय सब्सिडरी के तौर पर संस्कृत था।
जी।
और बीपीएससी का जब मैंने सिलेबस देखा संस्कृत का, तो मुझे लगा कि मैं अच्छे तरीके से उसको कवर कर पाऊँगा।
जी, यानी सिलेबस देखने के बाद आप निर्णय लिए कि संस्कृत को ही ऑप्शनल पेपर रखा जाए।
जी, सिलेब सिलेबस और इंटरेस्ट, ये दोनों फैक्टर काम किया मुझे ऑप्शनल लेने में, और मुझे अच्छा स्कोर भी आया संस्कृत में।
जी जी जी
जी, इंटरव्यू में भी मुझसे संस्कृत को लेकर के सवाल किया गया था दोनों बार।
जी।
ऑप्शनल में आपका कितना मार्क्स आया था संस्कृत में?
ऑप्शनल में एक सौ सत्तर मार्क्स आया है तीन सौ में।
जी, तब तो अच्छा मार्क्स है।
जी जी अच्छा कह सकते हैं।
मीडियम में कितना, मिनिमम तो डेढ़ सौ आसपास रहता है, आपका एक सौ सत्तर है तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा है
देखा जाए तो एक सौ दस पंद्रह तक भी रहता है, मिनिमम की तो कोई ये नहीं है, मैक्सिमम तो दो सौ दो सौ दस भी जाता है स्कोर।
रहता है। हाँ, मैक्सिमम दो सौ दस जाता है, लेकिन आपका ऑन एन एवरेज सही है।
जी, ऑन एन एवरेज अच्छा था।
ये तो जानते हैं किस प्रकार इन्होंने तैयारी की, किन किन स्टडी मटेरियल्स का प्रयोग किया और किन किन माध्यम से तैयारी करके बीपीएससी में सफलता प्राप्त की है। जी सर, आप बताइए।
जी देखिए, बीपीएससी की परीक्षा जो है वो तीन फेज़ में होती है। पहले तो पीटी होती है, प्रारंभिक परीक्षा जिसको बोलते हैं।
जी।
उसके बाद मुख्य परीक्षा होती है जो कि डिस्क्रिप्टिव होता है।
जी।
उसके बाद साक्षात्कार होता है, इंटरव्यू।
जी।
तो पीटी जो है उसमें से समझिए कि जीएस का पेपर है वो, उसमें से मेन सेगमेंट है history, polity, geography, economy, Bihar special, science, maths, ये सब है।
जी। ji.
तो उसमें भी जो मेजर पोर्शन है वो है हिस्ट्री का, उसके बाद है आपका बिहार स्पेशल का, साइंस का और करंट अफेयर्स का।
जी। जी।
तो इसके लिए मैंने रेफरेंस बुक का ज़्यादातर इस्तेमाल किया है। एनसीईआरटी चूँकि मैंने स्कूल टाइम में ठीक से पढ़ रखा था, इसलिए मैंने एनसीईआरटी को रेफ़र नहीं किया।
जी। जी।
और जैसे कि लूसेंट और क्राउन पढ़ते हैं तो मैंने क्राउन पढ़ा था। उसके बाद करंट के लिए मैंने एग्ज़ाम से एक मंथ पहले मैगज़ीन लिया करता था।
जी।
और उसके बाद बिहार स्पेशल के लिए भी मैंने क्राउन पब्लिकेशन की बुक को पढ़ा है। उसके बाद अगर आप चाहें तो टेस्ट सीरीज लगा सकते हैं, वैसे मैंने तो नहीं लगाया था क्योंकि पढ़ने के टाइम पे मुझे लगता था कि
तो आप पढ़ाई के दौरान मतलब कहाँ पर रह करके तैयारी किए थे?
जी मैंने जी नहीं, मैं कहीं गया नहीं था, मैं घर में ही रह के पढ़ाई किया था।
दिल्ली, पटना, कहाँ पर रह करके,
ये जी बिल्कुल, ये बगल में जो रूम देख रहे हैं यही मेरा लिविंग रूम भी है, स्टडी रूम भी है।
मतलब गांव में रह करके तैयारी? हम आपको रूम भी दिखाएंगे कि किस रूम में रह करके इन्होंने कर रहे थे और उन सबसे दिखाएंगे कि इनका स्टडी मटेरियल क्या क्या था, किस प्रकार इन्होंने तैयारी करते थे, कितने घंटे की तैयारी करते थे, सारा चीज़ हम आपको video के माध्यम से दिखाएंगे।
जी जी
और सर किन माध्यम का आप प्रयोग किए थे?
जी यूट्यूब जो है वो इंटरनेट का मैंने बहुत ही प्रयोग किया है।
इंटरनेट का कितना प्रयोग किए थे आप?
You YouTube मेरी सफलता में एक अहम स्थान रखता है क्योंकि मुझे जब भी कोई डाउट होता था, चाहे स्ट्रेटजी से रिलेटेड हो चाहे सब्जेक्ट से रिलेटेड हो, तो यूट्यूब से मैं हमेशा मदद लिया हूँ मैं।
ji.
और टेलीग्राम के कुछ चैनल्स रहे हैं जिनसे मुझे स्टडी मटेरियल्स मिल जाया करते थे, तो उनको भी मैंने रेफ़र किया, खास करके मेंस के टाइम पे।
जी।
जैसे मैंने बताया कि मेंस डिस्क्रिप्टिव पेपर होता है, उसमें तीन पेपर हैं, पहला जी एस वन है, फिर जी एस टू है, उसका उसके बाद ऑप्शनल पेपर है और एक हिंदी का क्वालिफाइंग पेपर होता है।
जी।
तो जी एस वन में हिस्ट्री का ज़्यादा वेटेज है, उसके बाद आपका स्टैटिस्टिक्स है, क्योंकि मैथ्स बैकग्राउंड मेरा था तो थोड़ी बहुत प्रैक्टिस के बाद स्टैटिस्टिक्स कंप्लीट हो जाता था।
जी।
हिस्ट्री में मोर और लेस रिपीटेड ज़्यादा क्वेश्चन होते हैं प्रीवियस के, अगर आप अल्टरनेट देखेंगे तो लगभग रिपीट कर जाता है।
जी।
और उसका सेकेंड सेक्शन जो है वो करंट अफेयर्स और इंटरनेशनल रिलेशंस का रहता है, तो उसमें आप मैगजीन और मुझे पेपर पढ़ने का एक तरह से आदत नहीं, नशा बोलिए, पेपर जब सुबह आएगा।
जी। जी आप कौन कौन सा न्यूज़पेपर कवर करते थे?
वैसे मैं गांव में रहता हूं तो हिंदी पेपर इजीली अवेलेबल होता है, तो मैं हिंदुस्तान पढ़ता हूं, जैसे आप टेबल पे देख रहे होंगे जी।
हिंदुस्तान। जी जी
तो चाहे मैं कितना भी लेट उठा हूँ, नाश्ता करने से पहले मेरा पेपर पढ़ने का एक रूटीन ही है।
जी जी
पिताजी पेपर पढ़ते हैं, उसके बाद ला करके रखते हैं, फिर पेपर एक डेढ़ घंटा में पढ़ने के बाद, खास करके एडिटोरियल पेपर तो मैं डेली पढ़ता ही हूँ, संपादकीय जी।
जी। संपादकीय जो आता है पेज।
तो उससे मेंस का उत्तर लिखने में मुझे बहुत ही मदद मिली।
जी
और टेस्ट सीरीज मैंने बहुत ज़्यादा नहीं लगाया, मतलब लगाया ही नहीं, क्योंकि माध्यम मेरा इंग्लिश रहा है।
जी। आपका कौन सा माध्यम था? जी।
तो जैसे जी मेंस इंग्लिश माध्यम रहा है, लेकिन ऑप्शनल चूंकि मेरा संस्कृत था तो उसको मुझे हिंदी में लिखना पड़ता था जी।
क्या आप मेंस इंग्लिश माध्यम में लिखे? जी जी जी।
और इंटरव्यू के लिए तो कोई विशेष तैयारी वैसे होती नहीं है, क्योंकि इंटरव्यू जो है वो आपका जी वो एक पर्सनालिटी टेस्ट है, क्योंकि वो बचपन से आप जिस माहौल में रहे हैं, आपके अंदर जो क्वालिटी है वो सब वहाँ खुद ब खुद झलक जाएगी।
इंटरव्यू की तैयारी कहाँ किए थे आप? जी जी।
तो थोड़ी बहुत आप ब्रशअप ज़रूर कर सकते हैं।
यानी कि आप पर्सनालिटी टेस्ट का जो है इंटरव्यू की तैयारी भी आप पहले से ही कर रहे थे, पहले से ध्यान में रख करके इसकी तैयारी।
जी जी, इंटरव्यू चूँकि पब्लिक स्पीकिंग मैं करता आया हूँ, मैं कमेंट्री भी करता हूँ जी।
जी जी।
मैं ज़िला स्तर के मैचों में भी कमेंट्री कर चुका हूँ मैं जी।
कमेंट्री।
और इस वजह से मुझे इंटरव्यू में बोलने वगैरह का ठीक ठाक अनुभव है।
जी
तो बाकी जो उसमें प्रशासनिक मापदंड की ज़रूरत होती है तो उसके लिए मैंने एक क्लास ज्वाइन किया था इस बार, पिछले बार तो नहीं किया था, तो उनसे मुझे बहुत मदद मिली।
जी।
ऑनलाइन क्लास थी वो
आप टेस्ट कितना लगाए थे? पीटी के लिए कितना टेस्ट लगाए थे?
जी। पीटी और मेंस के लिए मैंने एक भी टेस्ट नहीं लगाया दो साल में, एक भी नहीं लगाया।
एक भी नहीं? मेंस के लिए भी नहीं?
मेंस के लिए भी नहीं लगाया, क्योंकि मुझे कमांड रहता था कि मैं तीन घंटे में लिख दूंगा। अगर मेरे पास कंटेंट हो गया तो मैं तीन घंटे में चाहे कितना।
जी
और बात संजोग की है कि इस बार जो मेंस का पेपर था वो ठिठुरती ठंड में थी, सत्ताईस दिसंबर और सात जनवरी।
जी।
तो मैं
कई लोग बताते हैं कि हमेशा टेस्ट लगाते रहना चाहिए, लेकिन आप कह रहे हैं एक भी टेस्ट नहीं लगाए, तो ये कैसे हो पाया?
जी वही मैं बता रहा हूँ कि मुझे लिखने पे कमांड है, अगर मेरे पास कंटेंट होगा तो मैं उतने टाइम स्पेन में मैं आराम से लिख देता हूँ।
जी जी
लेकिन मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूँ आगे कि कैंडिडेट्स को आप टेस्ट ना लगाएं, क्योंकि होता है क्या कि जब आप टेस्ट लगाते जाएंगे तो कुछ ना कुछ तो इम्प्रूवमेंट होगा ही होगा।
जी
तो अगर आप चाहें तो लगा सकते हैं, क्योंकि जब टीचर चेक करेंगे तो कुछ ना कुछ आपको रिमार्क्स देंगे ही देंगे।
जी। सबका अपना अपना होता है, इनका अपना स्ट्रेटजी था, इन्होंने बिना टेस्ट के अपने क्वालिटी में इम्प्रूव करते रहे और कर करके घर से ही पढ़ाई की है। गांव इनका दरियापुर है। अपना पूरा परिचय दीजिए कि आप कहाँ से हैं और किस परिवेश से आते हैं।
जी मेरा घर दरियापुर, जो कि शाहकुंड प्रखंड में आता है, bhagalpur ज़िला में है। दरियापुर बाबू टोला हुआ एग्जैक्टली मेरे घर का लोकेशन।
जी। आपका रैंक कितना आया है?
मेरा आठ सौ उनसठवीं रैंक है जी, और अनुमंडल पिछड़ा एवं अति पिछड़ा वर्ग कल्याण पदाधिकारी का पद मिला है जी।
जी। ये पद मिला है।
और ये पद पहली बार इंट्रोड्यूस किया गया है।
जी। आपके पिताजी क्या करते हैं?
मेरे पिताजी किसान हैं, मेरी मेरी माताजी शिक्षिका हैं जी।
जी। माताजी? जी।
जानते हैं इनके माता पिता से कि किस प्रकार इनको बचपन में पढ़ाया था, लिखाया था, किस प्रकार इनके संघर्ष में माँ पापा ने सबने साथ दिया था। जी आंटी जी बताइए, क्या किस प्रकार था?
देखिए, इसको तो बचपन में ही दिए, जैसे अद्वैत मिशन स्कूल में दिए इसको पढ़ने के लिए। दस साल का इसका उम्र दस साल था, तो उस समय इस उसको जब वहाँ दिए ना, तो दो चार दिन के बाद इसका रोना धोना वहाँ शुरू हो गया।
जी। जी।
ये बोला कि ये चूहा का लेट्रिन रहता है तो ये बाल निकलता है रोटी में, ऐसे में कुछ से कुछ ही बहाना करने लगा।
जी जी।
तो हम लोग वहाँ से रो रो के ही बोलता था।
क्या किए, वहाँ से लाए कि नहीं लाए?
तो यहाँ तो हमको लगा कि बेकार छोड़े, इतना छोटा बच्चा को इतना रो रो रहा है, लेकिन फिर भी कलेजा पे पत्थर रखेंगे ना, ऐसा जब अथी करेंगे, इतना भावुक हो जाएंगे तो फिर बेटा मेरा बनेगा नहीं कुछ, पढ़ाई लिखाई नहीं होगा।
जी। पढ़ाई लिखाई नहीं कर पाए। जी।
तो फिर यहाँ रो के रो रो के अपना किसी तरह मतलब फिर अपने आप को अथी करते थे कि नहीं ऐसा करने से तो नहीं होगा, फिर तो आगे बेटा बढ़ेगा नहीं।
जी। जी।
और जब वहाँ छुट्टी होता था तो ये जब यहाँ आता तो फिर यहाँ जाने जाना जाने के लिए वहाँ नहीं चाहता था।
जी। यदि उस दिन वापस ले आते तो आज ये पल देखने को नहीं मिलता।
हाँ, नहीं नहीं मिलता तब।
तो कहीं ना कहीं आप और माताओं को क्या संदेश देना चाहेंगे?
हाँ हाँ
अभी जो नई नई माताएं हैं उनके कई बच्चे ऐसे होते हैं जो पढ़ना नहीं चाहते हैं, वो किस प्रकार बच्चों को पढ़ने के लिए बाहर भेजेंगे?
हाँ, नहीं तो पढ़ने के लिए तो माँ पिताजी को तो कम से कम उसके लिए तो थोड़ा कुछ हाँ समझौता उसके लिए करेंगे तो फिर उसका आगे उसका भविष्य तो नहीं बनेगा, तो बेकार एकदम अंधकार में ही रह, रहेगा।
पढ़ाई से समझौता नहीं करना चाहिए। जी। जी।
तो इसके लिए तो थोड़ा कुछ करना ही पड़ता है, खोना ही पड़ता है। इसके लिए अच्छा चीज़ पाने के लिए तो कुछ खोना ही पड़ता है।
जी। जी।
तो मन महसूस के तो रहे। इसके बाद जिस समय आता था तो फिर इसको देख के लगता नहीं तो फिर जाने इसको दिए।
जी।
लेकिन फिर
आज कैसा फील कर रहे हैं आप जब आपका बेटा अभी अधिकारी बन गया, आप समझ पा रहे हैं कि?
अभी अब अभी तो हमको तो लग रहा है जब जिस समय इसका रिजल्ट होने वाला था ना, तो हम तो स्कूले में थे, स्कूल में हम थे ना, तो ये वहाँ से फ़ोन किया कि मम्मी आज मेरा रिजल्ट आने वाला है।
जी। जी। जी।
तो हमको तो वहाँ ऐसा लग रहा था, धड़कन थोड़ा कभी कभी बढ़ जाता था, फिर फिर अपने आप को संभालते थे, किसी को हम बोल नहीं रहते रहे थे।
जी।
तो ये बोले कि चंडिका माँ को अच्छा से आज प्रणाम करके आना।
जी। जी।
तब हम फिर गए वहाँ चंडिका माँ को अच्छा से सुमिर के वहाँ से फिर चले यहाँ आए।
जी। जब रिजल्ट सुनने को मिला कि हाँ फाइनली सिलेक्शन हो गया तो क्या सोचा?
हाँ, और जब यहाँ यहाँ जब हम सुने रिजल्ट तो मतलब ऐसा लगने लगा कि हम कहाँ हैं, क्या मतलब अजीब जैसा लग रहा था, बिल्कुल अजीब जैसा हमको लगता।
जी। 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 बिल्कुल।
हम तो दौड़ने न लगे, जैसे हमको रिजल्ट मिला न तो हम दौड़े, इनके पापा को खोजने लगे कहाँ चले गए हैं, काहे।
जी। जी। फोन पर बताए थे रिजल्ट?
हाँ, फोने पे हमको पता चला।
जी। तो
और वो पापा तो एक बचपन से ही, जब से मतलब ये छोटे था तो इनको बहुत था शौक कि मतलब कुछ ना कुछ एक तो ऐसे तो लाल बत्ती का ज़्यादा शौक इसको भी बचपन से था, उसके पापा को भी, लेकिन फिर भी इधर मने ऐसा लग रहा था एक बार जो मतलब इसका ये हो गया रिजल्ट, तो फिर पापा को लग रहा था कौन कौन कोनो मने एक ठो बेटा को पोस्ट मिल जाए।
जी। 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 हो जाए। जी।
हाँ, तो हम दौड़े दौड़े आए, इधर गए उधर गए, कहना फिर दरवाजे पर थे तो पापा जी को बताए ना, तो बताए तो ये तो मतलब इनको इतना ही खुशहाली हो गया, समझिए कि वहाँ रोने लगे, एक जोर जोर से दरवाजे पे ही रोने लगे।
आप सुन करके आप उसके बाद किसको बताए रिजल्ट? जी। जी। जी।
फिर वहाँ से आए तब सब जगह से फिर फोन आने लगा, फिर सब जगह से फोन उन आने लगा, बातचीत होने लगा।
जी।
तो पापा तो मतलब एकदम खुशी से झूम उठे एकदम।
झूम उठे,
और सबका मन मन रात भर तो बारह बजे के बाद फिर जाए गए बेड पे सोने के लिए, मतलब ऐसा लग रहा था कि कुछ खाना पीना कुछ कहीं अच्छे नहीं लग रहा था।
जी।
हाँ।
बस आइए तो जानते हैं इनके पिताजी से कि पिताजी किस प्रकार बच्चे को अपने संघर्ष में और क्या सपना था पिता।
बचपन में जब ये खेलता था तो गांव में लाल गाड़ी आती, एस पी डी एस पी वगैरह की गाड़ी आती थी, तो बहुत खुश होता था और पीपी पीपी करता था कि लाल बत्ती गाड़ी है तो हम भी उसी पर चढ़ेंगे।
जी। जी जी। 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 जी।
आज अरमान पूरा हो गया।
आपका सपना क्या था कि बेटा को लाल बत्ती मिला मिले?
हाँ, जब ये बोल रहा था तो हमारे दिल में जो है सो तसल्ली हो गया, भगवान का आशीर्वाद हुआ कि उस मुकाम पर ये पहुंच गया आज।
जी। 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 रिजल्ट सुन करके कैसा आप अनुभव हुआ?
और भाव विभोर हो गए, रोने लगे हम गुरु के पास, गुरु का फोटो दरवाजे पर उसको देख करके रोने लगे।
जी। जी।
और एक ही मूल मंत्र में मैंने इसको पहले दिया था कि लहरों की डर से नैया पार नहीं होती, मेहनत करने वालों की कभी हार नहीं होती।
जी।
कोई भी चीज़ कठिन है लेकिन नामुमकिन नहीं है, इसको हमेशा तुम बेटा अमल करते रहो।
जी। नामुमकिन है।
और उस रास्ते पर आज पहुंच गया, मेरा जो है सो सारा अरमान पुर गया।
जी। जी।
आने वाले पीढ़ी को, जैसे बड़े भैया के पोता, सभी को हम यही प्रेरणा देते हैं कि आगे चल करके तुम अच्छा बनोगे, बशर्ते तुम ठीक से चलो, ठीक से पढ़ाई करो।
जी। जी। है, देखिए कैसे लड़के भावुक हो, हो रहे हैं भैया, और इस क्षण में भावुक होना बहुत ही स्वाभाविक बनता है, क्योंकि माँ पिता, जिसके माँ पिता इतना संघर्ष करके पढ़ाया लिखाया और आज गौरवान्वित फील कर रहे हैं, तो आप समझ पा रहे होंगे कि किस प्रकार इन्होंने मेहनत किया है और इसके इस दौरान इस सफलता पर आज भावुक हैं। रेडी। आपको कब पता चला कि मेरा आपका सिलेक्शन हो गया है? किस प्रकार पता चला, कौन बताया पहली बार?
देखिए, रिज़ल्ट जब आना था तो लगभग पाँच या छः पूजा से ही लग रहा था कि रिज़ल्ट आज या कल, आज या कल आएगा, लेकिन क्लियर नहीं हो रहा था।
आने वाला है। जी।
लेकिन सत्ताईस तारीख की शाम को लगभग क्लियर हो गया था कि अट्ठाईस को रिज़ल्ट आ जाएगा।
हम्म।
और संयोगवश अट्ठाईस को मैं बोकारो में था, अपनी छोटी दीदी को पहुंचाने के लिए गया था और वहां मैं सुबह पहुंचा और सवा तीन बजे के आसपास पी डी एफ आया और थोड़ा मैं नर्वस ज़रूर था।
अच्छा अच्छा। जी। जी।
और पी डी एफ जब डाउनलोड किया, मैंने अपना रोल नंबर सर्च किया तो जी बिल्कुल मैंने ही किया।
कौन बताया? आप ही डाउनलोड किए थे खुद से? अच्छा।
और मतलब पहले से आई बना हुआ था कि अभी आने वाला है, आने वाला है।
हाँ, आप भी वेटिंग में थे रिजल्ट?
तो मैंने जैसे ही जी वेटिंग में थे, और जैसे ही मैंने पी डी एफ में अपना नाम देखा तो सबसे पहले दीदी मेरे बगल में थी तो उनको बताया, फिर घर फ़ोन किया, माता जी से बात हुई, उसके बाद फिर धीरे धीरे सबसे बात होती गई।
जी। जी। जब आप माता पिता को रिजल्ट बताए तो कैसा रिएक्शन था?
जी वो तो बहुत ही भावुक क्षण था मेरे लिए, ये बयान करना थोड़ा मुश्किल है।
जी। जी। प्राप्त की। सर आप बताइए कुछ, अभी जो नए नए एस्पिरेंट है जो BPSC की तैयारी करना चाहते हैं, उसके लिए आप क्या बता कहेंगे सर कि किस प्रकार उन्होंने तैयारी शुरू करे?
जी देखिए, सबसे पहले जो नए छात्र होते हैं उनको सबसे पहले ये जानना चाहिए कि ये परीक्षा डिमांड क्या करता है। तो उसके लिए वो सबसे पहले होलिस्टिक सिलेबस को देखें।
जी। जी।
सिलेबस को बार बार देखने के बाद उनको पता चलेगा कुछ मेजर सेगमेंट जो होते हैं उनसे सवाल पूछे जाते हैं। ऐसा नहीं है कि हर कुछ सिलेबस में होता है, वो किसी भी एग्जाम में नहीं होता। जो मेन चीज़ है उसको आप नोट डाउन करके रखिए, उसके हिसाब से आप स्टैंडर्ड बुक लीजिए।
जी।
और बुक ऐसा है, ये नहीं है कि जो मैं बता रहा हूँ वही बुक आप लें, आपको जो भी बुक पढ़ने में कंफर्टेबल हो रहा है आप वो लीजिए, बशर्ते उसको बार बार पढ़िए, रिवाइज कीजिए, उसका नोट्स बनाइए।
जी। जी। बार बार।
और सबसे मैंने कि एग्ज़ाम क्या डिमांड करता है ये ज़रूरी है, क्योंकि पढ़ लेना और एग्ज़ाम निकालना ये बहुत अंतर है।
जी।
क्योंकि एग्ज़ाम जो डिमांड कर रहा है अगर आप वो पकड़ लेंगे ना तो फिर एग्ज़ाम बार बार निकल जाएगा। खास करके मेंस के लिए प्रैक्टिस बहुत ज़रूरत ज़रूरी है।
जी।
मेरा लिखने का थोड़ा ठीक ठाक स्पीड था तो मैंने बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस नहीं किया, लेकिन जो छात्र हैं ज़्यादातर छात्रों को दिक्कत आती है आंसर राइटिंग में, कैसे लिखें।
जी। जी।
तो शुरुआत में जब वो लिखेंगे एक दो पेज, उसके बाद उनको खुद पसंद नहीं आएगा, वो फाड़ के फेंक देंगे।
जी।
तो धीरे धीरे ये ग्रेजुअल प्रोसेस है, करते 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 धीरे धीरे आ जाएगा और एक्सपर्टीज इसमें से आ जाता है। तो मेरा यही कहना है कि आप किसी भी चीज़ के लिए परेशान नहीं होना चाहिए कि गांव छोड़ करके हम नहीं जा सकते बाहर तो मेरी तैयारी नहीं होगी, क्योंकि हम खुद बिल्कुल बिल्कुल गांव से रखे, क्योंकि अभी लगभग हर जगह की कनेक्टिविटी शहर से हो चुकी है।
जी। गांव से भी रह करके तैयारी कर पाना संभव है। जी।
अगर आप नोट्स या बुक लेना चाहें तो एक दो घंटे में आप लेके आप घर आ सकते हैं।
जी।
यूट्यूब, इंटरनेट सबके पास अभी उपलब्ध, बिल्कुल प्रिंट करा सकते हैं।
या पी डी एफ लेके प्रिंट करा सकते हैं।
यूट्यूब के माध्यम से आप पढ़ाई कर सकते हैं। मुझे देखिए, मैं घर में ही रह के कर रहा था, शादी हो गई थी, सब चीज़ सब कुछ हैंडल करते हुए आराम से हो जाता है।
जी।
ऐसा कुछ नहीं है कि घर छोड़ के जाना ही पड़ेगा या बाहर में लॉज लेना ही पड़ेगा। अगर वो है तब तो बहुत अच्छी बात है, तब तो और आसानी से होगा जी।
नहीं है, नहीं है तो भी इसके बावजूद भी कर सकते हैं।
नहीं है तो नहीं होगा, ये ऐसा नहीं हो सकता है।
जैसा कि बिहार पिछड़ा राज्य बोला जाता है, बाहर और भी राज्यों में जाएंगे तो आप बिहार के बारे में यही दृष्टिकोण है लोगों के मन में कि बिहार पिछड़ा राज्य है। और संजोग देखिए कि सर को पद जो मिला है, कल्याण पदाधिकारी का पद मिला है।
जी जी
तो सर आप बताइए कि इस पद पर होने के नाते आप किस प्रकार इस जाति के लोगों को, इस जाति के कल्याण के लिए आप क्या कदम उठाने वाले हैं?
जी सरकार की कई योजनाएं इस वर्ग के लिए हैं और मेरा जो लक्ष्य, मेरा सिविल सेव, सेवक का यही कार्य होता है कि जो योजनाएं हैं उनको सही रूप से ग्राउंड लेवल तक क्रियान्वित करना सही रूप से।
जी। जी।
तो मेरा भी यही रहेगा कि जो भी योजना सरकार की होगी उसको समुचित समुचित रूप से जो ग्राउंड लेवल पर उनको सही समय तक पहुंचाना, सही तरीके से क्रियान्वयन कराना और ईमानदारी से कराना।
जी। जी।
श्रीमद् भगवद गीता में श्लोक है, वा वा प्राप्स्यसि स्वर्गम जित्वा वा भोक्ष्यसे महिम तस्मादुत्तिष्ठ कौन्तेय युद्धाय कृत निश्चय। अर्थात यह है कि देखिए, अगर आप आएंगे तभी तो आप हार या जीत प्राप्त करेंगे ना। अगर आप जीत गए इसका मतलब सेलेक्ट हो गए, नहीं जीते तो तजुर्बा हुआ।
जी
जैसे पिछले बार मेरा सिलेक्शन नहीं हुआ तो ऐसा तो नहीं है मेरे पास कुछ नहीं था, वहीं से हमको शुरुआत करना पड़ा, तो इसका एक एडवांटेज मिला।
जी जी जी
अगर आप आएंगे नहीं तो कैसे आपको पता चलेगा कि क्या हुआ। इसलिए अगर आप हार गए तो आपको तजुर्बा है, जीत गए तब तो आप ऑलरेडी सेलेक्टेड हो गए।
जी
इसलिए आप इस युद्ध में कूदिए और निश्चित रूप से आप सफल होंगे, आज हों या कल हों।
जी।
जी,
सबसे मुख्य बातें है कॉन्फिडेंस, आत्मविश्वास, आत्मविश्वास बना करके रखें।
आत्मविश्वास एक बहुत बड़ा फैक्टर है। कहते हैं ना, जब एग्जाम में आप जा रहे हैं तो बहुत तरह की कन्फ्यूजन होती है, क्या सवाल आएगा क्या नहीं आएगा। अगर आप कॉन्फिडेंट होते हैं, पॉजिटिव होते हैं, तो आधा जंग आप ऐसे ही जीत जा रहे हैं। फिर वहाँ पर आप अच्छा प्रदर्शन कीजिए और फिर तो फल तो भगवान के हाथ में है ही।
सर इस जानेंगे इनके और भी फैमिली से, फैमिली के फैमिली के बीच सफलताओं के ले, सफलताओं को लेकर के किस प्रकार का रिएक्शन है, किस प्रकार कैसा फील हो रहा है आपको?
बहुत बहुत खुशी की बात है।
जी अमरजीत जी अभी अभी एक अधिकारी गजेटेड ऑफिसर बन रहे हैं, हो रहा है।
हाँ हाँ, बहुत खुशी की बात।
हम बड़ी मम्मी हैं, हम बहुत खुश हैं, मेरा बेटा अफसर बन गया, खुशी से पागल हैं हम लोग।
जी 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 सभी लोग काफ़ी उत्तेजित हैं। ये दादी जी हैं, जैसा कि आपको पहले भी video में दिखाए थे।
दादी कुछ कहना चाह रहे हैं?
जी दादी, आप क्या कहिएगा पोता जी के खुशी में? पोता जी आज एक अधिकारी बन गए हैं।
पोता के माथा को लिखते रहेगा, बहुत मेहनत करेगा। दुर्गा।
दुर्गा।
और अब हम आपको बहुत ही खास लोगों से मिलाएंगे जो अधिकारी सर जी की पत्नी हैं। मैम, आपको कैसा फील हो रहा है अभी आपका पति जो है एक अधिकारी बन रहे हैं?
हम बहुत खुश हैं।
जी
मेरा भी एक सपना था कि एक मेरे पति एक बड़े अधिकारी बने और यहाँ तक आए, हम बहुत खुश हैं।
जी जी जी
जी, दादी का भी सपना था, घर में सबका सपना था और यहाँ तक आए, अपने मेहनत से आए, सबका सपोर्ट रहा है।
जी जी। आप किस प्रकार सपोर्ट करते थे आप पढ़ाई के स्टडी के दौरान?
जी, हम सपोर्ट करते,
आपका क्या था, ये आत्मविश्वास था कि हो जाएगा?
हाँ, हमको पूरा विश्वास था कि हो जाएगा। जिस हिसाब से वो मेहनत कर रहे थे, हम देख रहे थे।
जी जी
बहुत लोगों को विश्वास नहीं था, बहुत लोग तो नहीं देखते थे ये क्या कर रहे हैं नहीं कर रहे हैं, लेकिन हाँ, शादी से जब शादी हुआ था मेरा, उस समय तो जॉब था, शादी के बाद फिर जॉब छोड़ दिए थे।
जी। कुछ से कुछ बोलते थे। जी जी। उस समय आपको कैसा फील हो रहा था जब जॉब छोड़ दिए थे तो?
तो मेरे जब जॉब छोड़ दिए थे तो हम इनके पढ़ाई के बारे में नहीं जान रहे थे ये क्या करेंगे क्या नहीं करेंगे।
जी।
जब शादी के बाद यहाँ आए और पढ़ते हुए देखे तो हमको लग पूरा पूरा विश्वास था कि आगे तक जाएंगे। और हम घर पे भी सब बोल रहे थे कि अगर जॉब है तो छोड़ता ही नहीं, जॉब होगा ही नहीं सरकारी।
यानी जॉब जो
जो एम टी एस में पहले कर रहे थे शादी से पहले, तो घर आए थे तो फिर जॉब छोड़ दिए थे, रिजाइन मार के फिर इस तैयारी में लग गए थे।
जी जी
तो बहुत लोग को विश्वास ही नहीं था कि जॉब होगा या नहीं होगा। बहुत लोग बोलते थे सरकारी होता तो छोड़ता ही नहीं।
जी। आपके चाचा अधिकारी बने, आपको कैसा लग रहा है?
बहुत अच्छा लग रहा है।
जी
हम लोग को भी मोटिवेशन मिल रहा है ऐसे कुछ करने का आगे।
जी। आप क्या करना चाह रहे हैं अभी?
हम तो पेंटिंग से रिलेटेड कुछ करना चाह रहे हैं।
जी। कैसा फील हो रहा है अमरजीत जी के अधिकारी बनने पर?
बहुत ज़्यादा खुशी हो रही है। क्या कहते हैं, ये मेरे छोटे देवर हैं, ये इनको मैं बहुत बच्चे से देखी हूँ।
जी जी
जब मैं शादी करके आई थी उनके बाद इनका जन्म हुआ है, तो मैं अपने बच्चे के।
जी
का हूँ प्राथमिक विद्या।
जी आपको कैसा फील हो रहा है अभी?
बहुत अच्छा लग रहा है हम लोग को, अब बुढ़ापा पे आसरा हो गया कि <laughs> हम लोग को भी अब शौक लगता।
जी, तो इनके सफलता पर क्या कहेंगे आप?
इतना कहना चाहूँगी कि ये बहुत मेहनत करते हैं।
जी
मेरी शादी सत्रह में हुई, मैं तभी से यहाँ इनको फॉलो कर रही हूँ कि ये लगातार बहुत मेहनत करते हैं, दिन रात पढ़ाई में लगे रहते हैं।
जी जी
और जैसे कि इस उम्र में जैसे कि और सब लड़का लोग।
B P S C civil services की तैयारी तो सर लंबी प्रक्रिया है। सर आप स्टूडेंट को जो होता है हर दो दिन में तीन दिन में लगने लगता है कि अब क्या होगा, होगा कि नहीं होगा, तो आप इस चीज़ से कैसे मोटिवेट हो रहते थे, अपने आप को कैसे कर पाते थे?
जी देखिए, मोटिवेट होने का सबका अपना अपना तरीका है। कोई मोटिवेशनल video देखते हैं, कोई मोटिवेशनल फिल्में देखते हैं, लेकिन मेरा एक यही कहना होगा कि अपने हालात से बेहतर कोई मोटिवेशन नहीं हो सकता है।
जी जी
अगर आपको लगे कि मोटिवेशन की ज़रूरत है तो आप अपने आप से पूछिए कि आप इस चीज़ में क्यों आए हैं, क्यों आप सब कुछ छोड़ करके इसमें लगे हुए हैं। फिर आपको खुद उत्तर मिल जाएगा और आप अगले बार से नई एनर्जी के साथ फिर इसमें लग जाएंगे।
जी जी बहुत बहुत धन्यवाद आपका सर silktv से जुड़ने के लिए।
जी बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत thank you, thank you.